जसवंत जी, बहुत बहुत स्वागत है लहरें पर आपका। सबसे पहले बताइए कैसे हैं आप?
जी बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग को, आप सारे मीडिया भाई को नमस्ते प्रणाम, मेरे दर्शकों को प्रणाम नमस्ते। मैं अच्छा हूँ।
जी, आपकी फिल्म आ रही है जनता दरबार, आ, कितने उत्साहित है फिल्म के लिए आप?
जी। आ,
दर्शकों से क्या कहेंगे, कितने उत्साहित है सबसे पहले बताइए।
जी आप आ, देख रहे हैं पूजा जी, आ, मेरे हाव भाव से थोड़ा सा तो लगता होगा कि उत्साह क्या होता है कि जब हम एक सिनेमा बनाते हैं बड़ी शिद्दत से जो है बड़ी मेहनत से बनाते हैं और वो बन के तैयार होता है, जब रिलीजिंग टाइम आता है तो हमको आ, मतलब हमारे उत्साह का पता नहीं कई गुना बढ़ जाता है। तो आज बड़ी खुशी हो रही है कि जनता दरबार इस समय देखिए बन के तैयार है और जो थोड़ा समय लगा लेकिन बहुत अच्छी मूवी बन के तैयार हुई है और जो एक सोशल फिल्म है।
जी, कब तक रिलीज की जाएगी हमें कुछ बताइए दर्शकों को।
जी आ, इसका जो है अब डेट फाइनल हो चुका है, आ, आने वाले सात जनवरी 2023 को इस फिल्म को संभवतः जहाँ तक है कि आ, पूरा डेट लग चुका है और रिलीजिंग तैयारी हो चुकी है और इसको हम उत्तर प्रदेश, बॉम्बे और गुजरात का ये सब फाइनल हो चुका है, बिहार भी ऑलमोस्ट फाइनल ही है। तो जहाँ तक है हो सके तो पूरा ऑल इंडिया ही करें।
जी, क्या नए साल का इंतजार कर रहे थे आपकी नए साल में फिल्म रिलीज करेंगे?
जी इसमें देखिए कि एकदम आप सही कहे, मैं चाहता तो पीछे ही कर सकता था थोड़ा, क्योंकि हम दो हफ्ते पहले तैयारी बना चुके थे, लेकिन नया साल का कुछ उत्साह अलग होता है। चूँकि अभी ये साल जा ही रहा था तो हम पहले डिसाइड किए कि ऐसा कि हम तेईस तक आ जाएं, लेकिन फिर हमने सोचा कि चलो साल जा ही रहा है, अब 2022 को बाय बाय, 2023 आ रहा है, कुछ अच्छा हो, शुरुआत में एक अच्छी फिल्म लेके और अपने दर्शक भाइयों के बीच में आऊँगा तो एक अलग हौसला है और एक अलग चाहत है कि मतलब बहुत ढेर सारा नए साल के उपलक्ष्य में हमारे दर्शक भाई प्यार आशीर्वाद देंगे।
जी, प्रमोशन के लिए क्या क्या एक्टिविटी करने वाले हैं? क्या दर्श, दर्शकों तक, दर्शकों के बीच में जाएंगे या थिएटर्स में जाएंगे या किस तरह का प्रमोशन होगा?
जी प्रमोशन का देखिए अभी तो फिलहाल हमने पोस्टर छोड़ा है, जो सारे पोस्टर आज सोशल मीडिया पे आ रहे हैं, सब आप मीडिया भाई और हमारे दोस्तों का और हमारे दर्शकों का ही प्यार आशीर्वाद है कि इस समय जनता दरबार का पोस्टर काफ़ी वायरल चल रहा है और बहुत प्यार आशीर्वाद मिल रहा है। अब जहाँ तक प्रमोशन का है, कुछ तो प्लानिंग है कि कहाँ तक जा पाते हैं कि उत्तर प्रदेश जाए, फिर यहाँ मुंबई, चूँकि एक साथ में कई जगह प्लानिंग है, तो अभी चूँकि सात तारीख में थोड़ा सा टाइम है, तब तक हम अपना डिसाइड कर चुके रहेंगे कि हम हमारा प्रमोशन का क्या क्या अपना प्लान है।
जी, और जैसे कि मैं फिल्म का पोस्टर पीछे देख सकती हूँ, मनोज जी है फिल्म में और भी बाकी कलाकार है, आपके शब्दों में बताइए क्या क्या, कौन कौन से कलाकार है, क्या क्या भूमिका सबकी होगी?
जी देखिए इसमें जो है Manoj are Pandey ji lead role में हैं जो सामने दिख रहा है, और इसमें जो है दूसरे हीरो के रूप में है संग्राम सिंह पटेल जी, और इसकी लीड हीरोइन है चंद्रमुखी मौसम जी, और सेकंड में जो है सृष्टि उत्तराखंडी हैं, बबली नायक हैं और इसका एक स्पेशल सॉन्ग जो है संजना सिंह ने किया है। जय सिंह बड़े भैया जो है एक दमदार जो है जंगल की भूमिका में वो नज़र आ रहे हैं, ब्रजेश त्रिपाठी जी हैं और जीतू शुक्ला हैं, लोटा तिवारी जी कॉमेडी करते हुए नज़र आएंगे। उसके बाद में इसमें जो है गोविंद कुमार हमारे जो है अमिताभ बच्चन जी हैं और विजय वर्मा जी हैं। मतलब बहुत सारे कलाकारों से जो है सब, हाँ सब समीर।
आप भी है इसमें, मैं पीछे पोस्टर में आपको देख रही हूँ, आप भी है पोस्टर में।
<laughs> अपना तो मैं छोड़ के बता रहा हूँ क्योंकि अब जो अपनी दहाड़ अभी सुनने को मिलेगी पब्लिक को। दरअसल इस फिल्म का मैं मुख्य खलनायक की भूमिका में मैं ही हूँ जो है इसमें, और हमारे भाई के रोल में जीतू शुक्ला और सत्या पांडे जी हैं। तो इस तरह बहुत सारे कलाकारों से ये फिल्म बन के बहुत अच्छी तैयार है। और सबसे बड़ी बात यह है कि पूजा जी ये एक साफ़ सुथरी फिल्म जो है सोशल फिल्म है। इस फिल्म को बनाने में आप लोगों ने शुरू से देखा मेरे परिवार की बहुत बड़ी मुख्य भूमिका है।
जी जी
सारे परिवार ने मिलकर इसमें मेहनत किया है कि एक पारिवारिक फिल्म, एक सोशल फिल्म बनाई जाए। इसका जो विषय वस्तु है बहुत अच्छा है। पढ़े बेटियां बढ़े बेटियां को हमने संज्ञान में रखते हुए, और इसमें भले ये नक्सल हमारा हीरो दिख रहा है लेकिन वो क्या करता नजर आएगा वो फिल्म में आ, मतलब सब दिखाई देगा। संग्राम सिंह पटेल जिसमें जो है आर्मी के एक सख्त भूमिका में है।
जी, म्यूजिक को लेकर जानना चाहूंगी, म्यूजिक को लेकर क्या कितने गाने हैं, किसने म्यूजिक दिया है, किस तरह के गाने सुनने को मिलेंगे?
हाँ, ये आपने बहुत सही सवाल किया, चूँकि भोजपुरी में तो इस तरह की बातें हैं कि गाने पे लोग जो है कहीं ना कहीं इसका जो म्यूजिक दिया है साहिल खान जी ने दी, इसका म्यूजिक दिया है और बहुत ही सुंदर म्यूजिक उन्होंने तैयार किया है जो अपने दर्शक भाइयों के कानों को बहुत अच्छा लगेगा। और जितना ही अच्छा उन्होंने म्यूजिक तैयार किया है उतने ही अच्छे इसके गाने के जो है लेखक हैं सब। इसमें जो है प्यारे लाल यादव कवि भैया का जो है इसमें लिखा कई गीत है, बहुत अच्छा उनका जो है सैड सॉन्ग दर्शकों को सुनने मिलेगा। और आपने भी कहा जो नए साल में जो है कि करने का रीज़न, तो मुख्य बात यह है कि इसमें मेरा एक होली गीत बहुत तगड़ा आ रहा है एकदम, मतलब वो कहीं ना कहीं हम लोग जो है होली से इतने प्रभावित होते हैं, वो अपना ऐसा त्यौहार है कि दर्शक भाई उसको खूब इंजॉय, मतलब हमारे हिंदुस्तान की पूरी जनता क्या बाहर भी सब लोग होली का त्यौहार जम के मनाते हैं। और उस होली में एक गीत आ रहा है जो पूरा सारे कलाकारों से एकदम सजा हुआ वो गाना हमने मतलब पूरा वो देखेंगे काफ़ी क्राउड और बहुत ही, हाँ वो कभी प्यारे लाल यादव जी ने लिखा है उस गाने को।
भव्य पैमाने पर इसको बनाया गया।
और इसमें जो और गाने लिखे हैं जो है शेखर मधुर के कई गाने हैं इसमें, इसमें रमेश आर यादव ने जो है इसमें लिखा हुआ है गाना। उसके बाद में अभी तो हमारे बीच में नहीं है जो स्वर्गीय श्याम देहाती जी का भी मेरे ख्याल से लास्ट गाना इस फिल्म में सुनाई देगा, एक बहुत अच्छा गाना है उनका। तो सारे लिरिक्स राइटर भी बहुत अच्छे हैं इसमें।
जी आप जी आपके शब्दों में जनता दरबार क्या है?
हाँ, इस मेरे शब्दों में जनता दरबार एक ऐसा जो है कहानी दर्शक के बीच में आ रहा है कि पूरे समाज में हर घर में जो मतलब जो दर्शक भाइयों का एक शिकायत रहता था कि भोजपुरी में कुछ हटके नहीं आता, मतलब किसी तरह का भी स्टोरी लगा देते हैं प्यार मोहब्बत वाली, ये सब इसमें ऐसा कुछ नहीं है। इसमें सब मिलेगा आपको, गाने भी मिलेंगे तो वो एक सही सिचुएशन के अनुसार वो गाने मिलेंगे कि मतलब जो अपनी कहानी को ज़रूरत है उस तरह का गाना है। और ख़ास बात जो है, जो आप कह रहे हैं कि जनता दरबार में ये फिल्म जितने भी देखने वाले हमारे ऑडियंस दर्शक भाई हैं, पूरे परिवार के साथ एक साफ़ सुथरी फिल्म देखेंगे और जो भी देखेंगे इसको तो उनको कहीं ना कहीं अपने बेटियों के प्रति जो एक पढ़ाई का मतलब एक जज्बा होता है कि आज देखिए कहीं भी बेटियां कम नहीं हैं। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का नारा है कि जो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और इससे भी प्रभावित होकर हमने कहीं ना कहीं जो है अपने माननीय जो है योगी आदित्यनाथ जी जो उत्तर प्रदेश सरकार हमारे जो जिस तरह के काम कर रहे हैं, तो ये सबसे प्रभावित होके इसमें <clears throat> जो भी दर्शक देखेंगे फिल्म को तो उनको ज़रूर अपने बेटियों के प्रति एक भाव और बढ़ेगा कि हम ज़रूर अपनी बेटियों को शिक्षित करें और ज़रूर हमारे जीवन में उजाला ही उजाला बन के आएंगी। मतलब ये खास है मतलब इस फिल्म के अंदर। दूसरा खास है कि हमारा हीरो चूँकि जो है मनोज आर पांडे जी किस परिस्थिति में जो है ये कलम छोड़ के जो है बंदूक उठाते हैं, और वो बंदूक उठाना भी एक ऐसा मतलब कोई वो अपराधी प्रवृत्ति नहीं है कि मतलब जो है हमारे फिल्म में नक्सल बेस भी दिखेगा, लेकिन वो समाज से सताए हुए जो है उस तरह का प्रकरण उसमें दिया गया है कि इंसान जो है अपनी लड़ाई लड़े, लेकिन ऐसा नहीं है कि सबको मार काट के ही लड़ेगा, एक तरीके से भी लड़ा जा सकता है। और जब हमारी सरकार हमारी मदद करेगी तो जो भी गलत रास्ते पे गए हैं वो अपने सही रास्ते पे आज आ जाएंगे, आ सकते हैं। मतलब ये फिल्म का मेन जो है उद्देश्य है।
नया साल के लिए कुछ शुभकामनाएं देंगे दर्शकों को?
जी एकदम, जो है नए साल में क्या होता है कि थर्टी फर्स्ट सब कहते हैं कि भाई 2022 बाय बाय। तो अपने दर्शक भाइयों से मैं ये कहूँगा कि आप लोग थर्टी फर्स्ट जो होता है इसमें कहीं ना कहीं जो है आदमी अपने एक एंजॉय के हिसाब से कि हम पुराने साल को बाय बाय कर रहे हैं, नया साल हमारे सामने है और अब ये सबके जीवन में जो है 2023 पूरे मतलब भा, भारत के वासियों के जो है जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ लेके आए। ये तो पहली शुभकामना मेरी तरफ से। दूसरा ये कि नया साल आप लोग जो है सोच समझ के बढ़िया से मनाइए, हर्ष उल्लास रहे, लेकिन किसी तरह का जो है मतलब जीवन में कोई किसी के कष्ट ना हो, संकट ना आए, सावधानी के साथ सब नया साल मनाएं। और नया साल में ही आपका जनता दरबार हमारी फिल्म आ रही है, सब परिवार सहित जाके आप फिल्म देखिए। बस यही कहना चाहेंगे अपने दर्शक भाइयों से कि जो है एक साफ़ सुथरी फिल्म और डिफरेंस लुक पे जो है हमने लुक पे भी बहुत ज़्यादा समय दिया है। जो है मनोज आर पांडे जी दस दस महीने जो है दाढ़ी बाल ना कटवाना, तो अपने आप में जो है एक चैलेंजिंग रहा है। फिल्म के प्रति सब ने जो है बहुत अच्छा वो किया है। हमारी पत्नी इसमें जो है संगीता प्रजापति जी जो है को प्रोड्यूसर हैं और वो काफ़ी मेहनत की हैं। हमारी भाभी हैं, बच्चे हैं। मैंने कहा अभी पहले कि पूरी फैमिली मिलके जो है पूरी फिल्म को सजाई है। जो है हमारे गोविंद कुमार अमिताभ बच्चन जी बहुत मेहनत किए हैं। और इसका जो है कहानी भी मान लिया इसकी आर के शुक्ला जो है कहानी बहुत अच्छा मुझे सुनाए थे। कहानी को फिर उसको और बढ़िया से सजा के इसको किया गया है। तो एक अच्छी फिल्म जो है बन के तैयार है, जो एक फैमिलियर फिल्म हम कह सकते हैं। और पूरे जो है हर घर में एक मैसेज मिलेगा। मतलब इस फिल्म को इसलिए देखना ज़रूरी है कि हमारे दर्शक भाई आप लोग अगर प्यार देते हैं तो हम और डिफरेंस डिफरेंस फिल्में बना के लाएंगे, जो आप लोग भी कहेंगे कि भोजपुरी में अलग फिल्में आ रही हैं।